Hello everyone, welcome you all once again at Lokesh sir unlimited study zone. Topic चल रहा है प्रायिकता और ये लेक्चर नंबर थर्ड है प्रायिकता का हिंदी मीडियम के लिए। इसके पहले हम आपको दो लेक्चर करा चुके हैं, तो आइए देखते हैं आज के लेक्चर्स में क्या है। तो सबसे पहले question number five, question number five देखिए क्या कह रहा है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है कि हाँ, क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है कि घोड़े ए के किसी दौड़ में जीतने की प्रायिकता एक बटे चार है। घोड़े ए के किसी दौड़ में जीतने की प्रायिकता एक बटे चार है तथा घोड़े बी के उसी दौड़ में जीतने की प्रायिकता एक बटे तीन है, ठीक है ना। तो उसमें से किसी एक के, अब देखो यहाँ पर सवाल गलत दिया है, अगर उत्तर की आप बात करोगे तो उत्तर के लिहाजा देखा जाए तो सवाल यहाँ पे गलत है, है ना। तो उसमें से किसी एक के जीतने की प्रायिकता क्या है, अगर किसी एक के बोला है तो फिर आंसर अलग हो जाएगा, बट यहाँ पर होना चाहिए किसी के भी, तो प्रश्न में सुधार कर लीजिए। तो उनमें से किसी के भी जीतने की प्रायिकता क्या होगी, क्योंकि यहाँ पे क्या निकाला है, यूनियन। यूनियन मतलब रेस को जीते, चाहे ए जीते चाहे बी जीते, है ना, क्योंकि ए के जीतने की प्रायिकता एक बटे चार है और बी के जीतने की प्रायिकता एक बटे आठ है, और क्या निकाला गया है, यूनियन निकाला गया है। तो किसी के भी रेस जीतने की प्रायिकता, किसी एक के नहीं, किसी के भी। और अगर आपको यदि यहाँ पर किसी एक के बोला गया है तो क्वेश्चन का आंसर चेंज हो जाएगा। क्वेश्चन किस तरीके से सॉल्व होगा, किसी एक के भी का मतलब किसी एक के भी में आंसर इसका बनेगा। अगर आप किसी एक को लेते हो तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, यहाँ पर लिख देता हूँ, जगह है यहाँ पे, तो इधर लिख देता हूं मैं किसी एक के। तो अगर आप बात करोगे किसी एक के जीतने की प्रायिकता निकालना है यदि आपको, तो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा आंसर। क्या हो जाएगा, ए अगर जीतेगा तो बी को हरा दो, या या यानी प्लस, मैथ में या मतलब प्लस, या अगर बी जीतेगा तो ए को हरा दो, ठीक है। हाँ, तो ए जीतेगा तो बी को हरा दो, बी जीतेगा तो ए को हरा दो। तो चलो कर देते हैं सॉल्व। तो ए की प्रायिकता क्या है जीतने की, एक बटे चार, बी के जीतने की कितनी है, एक बटे आठ। तो बी को हराना है भाई, क्योंकि ए जीत रहा है ना, हाँ, तो बी को हरा दीजिए, तो कितनी हो जाएगी, एक माइनस एक बटे आठ मतलब सात बटे आठ, प्लस पी बी, बी जीतने की कितनी है, एक बटे आठ, और ए जीत रहा है, सॉरी बी जीत रहा है तो ए को हरा दो, ए के जीतने की एक बटे चार है तो हारने की कितनी होगी, तीन बटे चार। बोलो मुकुल आ गया समझ में?
यस सर, हमें
हाँ ठीक है, तो किसी एक के जीतने की, मगर ये फिलहाल ये क्वेश्चन जो लिखा हुआ है यहाँ पर क्वेश्चन जो है गलत है दिए गए सोल्यूशन के हिसाब से, है ना बेटा। यहाँ पर होना चाहिए किसी के भी जीतने की प्रायिकता या रेस कम से कम एक के जीतने की प्रायिकता, ठीक है ना, कम से कम रेस एक के रेस जीतने की प्रायिकता, इसमें दोनों केसेस आ जाएँगे। जब कम से कम एक के रेस की बात होगी तो या तो ए जीत जाए या बी जीत जाए या दोनों जीत जाएँ, तो तो दोनों एट ए टाइम तो जीत नहीं सकते हैं ना, क्योंकि ए और बी अलग अलग घोड़े हैं, है ना। तो P A union B equal to P A plus P B, और ये कैसी घटना है, परस्पर अपवर्जी, क्योंकि ए और बी दोनों अलग अलग घोड़े हैं, ए जीतेगा तो बी हारेगा, बी जीतेगा तो ए हारेगा, इस प्रकार से। बोलो क्लियर है?
Yes sir.
चलो done।
Sir question number eight में क्वेश्चन समझ में नहीं आया sir.
Question number eight में ओके बता देते हैं बेटा। क्वेश्चन नंबर एट देखो भाई, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है यदि एक यदि तीन सिक्के एक साथ उछाले गए तो घटना में कम से कम एक शीर्ष प्राप्त करने की प्रायिकता क्या होगी। भाई सबसे पहले तीन सिक्के उछाले तो कुल आउटकम कितने बनेंगे, आठ बनेंगे। बोलो हाँ या ना?
Yes sir.
हाँ। अब देखो मैंने क्लास में भी बताया था कि किसी चीज का कम से कम होना इक्वल टू वन माइनस ना होना, तो आपसे कहा गया है कम से कम एक शीर्ष आए तो प्रोबेबिलिटी कम से कम एक शीर्ष, एक शीर्ष इक्वल टू कम से कम एक शीर्ष आना बराबर वन माइनस कोई शीर्ष नहीं, वन माइनस कोई शीर्ष नहीं। शीर्ष का मतलब बेटा हेड होता है, वन माइनस कोई शीर्ष नहीं, तो बेटा टोटल वन माइनस कोई शीर्ष नहीं, मतलब कोई भी शीर्ष ना आए, तो कोई भी शीर्ष ना आने का एक ही केस आना होता है, tail tail tail. Okay, so one minus one upon eight equal to कितना हो गया, सेवन बाई एट। बोलो क्लियर है?
Yes sir ये थोड़ा सा बता दीजिए।
देखो क्या है कि इसको अगर बड़ी मेथड से भी तुम करना चाहो तो इसको तुम बड़े मेथड से भी कर सकते हो, मैं तुमको बड़ी मेथड भी करके दिखाई देता हूँ, है ना। अगर इसको लार्ज मेथड से करना चाहो तो उससे भी तुम इसको कर सकते हो, उस मेथड से भी तुम देख लो। देखो क्या, हाँ बेटा,
सर सीट समझ में नहीं आ रहा।
अरे शीर्ष मतलब हेड यार,
Yes sir.
शीर्ष का मतलब हेड होता है, और शीर्ष के बाद क्या, शीर्ष, शीर्ष को उसने हेड कह दिया है, है ना। वैसे चित्त बोलते हैं तो उसने शीर्ष को हेड बोल दिया है, ठीक ना।
Done sir.
बोलो क्लियर?
Yes sir.
और बाकी वैसे मेथड देख लो। Total outcome N S equal to two की पावर कितने सिक्के हैं? थ्री मतलब कि आठ। और कह रहा है कम से कम एक हेड, तो प्रोबेबिलिटी के लिए कम से कम एक हेड में कितने आपके आउटकम बनेंगे, जो इवेंट बनेगी आपके पास ए, जो घटना बनेगी है ना, वो कितने हेड एक हेड के लिए बनेंगे। कौन कौन बनेगा देखो, head tail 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 head tail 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 head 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 tail. क्यों कह रहा है कम से कम एक शीर्ष, कम से कम एक हेड आए, तो head head tail head tail head tail head head. तो ये हो गए अपने पास घटनाएँ, और एक और बनेगी हेड हेड हेड। देख लो इनमें सब में कम से कम एक हेड है, अधिक चाहे जितने भी हो जाएँ मगर कम से कम एक हेड है, है ना। तो प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी? प्रोबेबिलिटी हो जाएगी एन ए वांछित घटना, वांछित बिंदु अपॉन कुल बिंदु, वांछित बिंदु सात हैं, कुल बिंदु आठ हैं, प्रायिकता हो गई सात बटे आठ, seven upon eight. Done.
Yes sir.
चलो ठीक है, और कोई डाउट हो तो प्लीज बताइए।
No sir.
हाँ, एक सिक्का दो बार उछाला जाता है, दोनों बार शीर्ष आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। पहली बार उछाला गया तो भी शीर्ष आया, और दूसरी बार उछाला गया तो भी शीर्ष आया। तो पहली बार शीर्ष आने के केसेस क्या हो गए? वन बाई टू। दूसरी बार शीर्ष आने के केसेस क्या होंगे? One by two. और सिक्के का उछालना कैसी प्रक्रिया है? स्वतंत्र घटना है, क्योंकि एक सिक्के की उछाल दूसरे सिक्के की उछाल से क्या है? स्वतंत्र है, इसलिए यहाँ पर ये वाला रूल लगेगा, P E one into E two intersection E two बराबर पी ई वन गुणे पी ई टू। तो स्वतंत्र घटना के लिए ये वाला केस लगता है। चलिए आइए थोड़ा सा इस पर आज बात हो जाए, है ना। तो आज पढ़ेंगे प्रायिकता का गुणन रूल। हेडिंग बना लीजिए कॉपी में, प्रायिकता का गुणन नियम, गुणन नियम, यस, प्रायिकता का गुणन नियम। तो सबसे पहले हम बताएँगे आपको किसके लिए, स्वतंत्र घटना के लिए। स्वतंत्र घटना के लिए जो प्रायिकता का नियम होता है बेटा, स्वतंत्र घटना के लिए प्रायिकता का नियम चलता है कि P, अगर दो घटनाएँ हैं A और B, तो A और B के होने की प्रायिकता होती है P A multiply by P B, P A multiply by P B. अगर तीन घटनाएँ हैं तो पी ए होना और बी होना और सी होना की प्रायिकता क्या होती है, P A into P B into P C. But याद रखना कब, जब स्वतंत्र घटना है। ओके, जैसे एग्जाम्पल के लिए, जैसे एग्जाम्पल के लिए हो गया सिक्कों का उछालना। प्रश्न कैसे बनेगा कि तीन सिक्के की उछाल में, तीन सिक्के की उछाल में तीनों पर एक साथ हेड आने की प्रायिकता क्या होगी? हेड आने की प्रायिकता क्या होगी? थोड़ा सा क्वेश्चन को चेंज करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर है, एक मिनट, ये देखिए, यदि एक सिक्का, हाँ देखो यहाँ पर यदि एक सिक्का दो बार दो बार उछाला जाता है तो यहाँ पे भी मेरे को लिखना पड़ेगा तीन सिक्के की एक बार उछाल नहीं, यहाँ पर यदि एक सिक्के को तीन बार उछाला जाता है, ये तीन सिक्के की एक बार उछाल कर दोगे तो क्या गड़बड़ हो जाएगा? अगर तीन सिक्के हैं तो तीन सिक्के को उछाल करोगे तो आपके पास एक कॉम्बिनेशन ये बनेगा। समझो, देखो प्रायिकता का खेल कितना जबरदस्त है, हेड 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 ये बनेगा भाई साहब, है ना? तो ये प्रायिकता का खेल बनेगा। तो अगर तीन सिक्के एक साथ उछाल रहे हो, ध्यान से देखना क्या बनेगा, अगर तीन सिक्के एक साथ उछाल रहे हो तो टोटल आउटकम कितने बनेंगे? आठ। और उनमें से अपने काम का जो बनेगा वो क्या बनेगा? हेड हेड हेड। तो प्रोबेबिलिटी कितनी आ जाएगी इसकी? एक बटे आठ, अगर तीन सिक्के एक साल उछाल रहे हो, ठीक है ना। एक तो ये चीज हो गई, नंबर वन दे दो उसको। अब दूसरा देखो क्वेश्चन, यहाँ तीन सिक्के आपने एक साथ उछाले हैं, ठीक है ना, मतलब एक ही घटना है, ठीक है ना। और देखो अब, अब यदि एक सिक्के को, को तीन बार उछाला जाता है, उछाला जाता है तो प्रत्येक बार हेड आने की प्रायिकता क्या होगी? पिछले बार कोई गुणन रूल नहीं लगा था, अब लगेगा गुणन रूल, याद रखो, क्वेश्चन को समझो। अब लगेगा प्रोडक्ट रूल। क्या कह रहा है? पहली बार भी हेड आए, दूसरी बार भी हेड आए और तीसरी बार भी हेड आए। कैसी घटना है सिक्के का उछालना? स्वतंत्र घटना है, क्योंकि सिक्के में एक बार उछालने पे हेड आता है तो दूसरे बार उसके टेल आने की प्रोबेबिलिटी में कोई परिवर्तन नहीं होता है। सिक्के की हर उछाल एक दूसरे से स्वतंत्र होती है। ऐसा नहीं होता है कि हेड आ गया तो दोबारा हेड नहीं आ सकता है, या टेल आ गया तो टेल नहीं आ सकता है। इसलिए सिक्के की उछाल स्वतंत्र होती है, इसलिए मैं इसको स्वतंत्र घटना कहूँगा। और स्वतंत्र घटना के लिए रूल लगता है P A into P B into P C. तो P H Into P H into P H. अब देखो बेटा, एक सिक्के को लेकर के एक्सपेरिमेंट किया गया, भले तीन बार उठा लिया आपने, बट एक सिक्के को पहली बार फेंका तो हेड आने के केस कितने, वन बाई टू, दूसरे बार भी कितने, वन बाई टू, और तीसरी बार भी कितने, वन बाई टू। तो आंसर कितना आया, वन बाई एट। और आपको लिखना भी ऐसे पड़ेगा, भले आंसर मैच हो रहा है, बट अगर आप ये लिख करके आएँगे तो लॉजिकली ये गलत हो जाएगा आपका, क्योंकि यहाँ पर आंसर भले सेम आ रहा है, बट यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपने एक बार ही प्रयोग किया है, घटनाएँ तीन हैं, सॉरी सिक्के तीन हैं और तीनों सिक्कों को आपने एक साथ उछाला है, तीनों सिक्कों को आपने एक साथ उछाला है, समझ गए ना। और यहाँ पर आपने एक सिक्के को तीन बार उछाला है, पहली बार, दूसरी बार, तीसरी बार। तो पहली बार ये आया, दूसरी बार ये आया, तीसरी बार ये आया। बोलो क्लियर हो गया?
Yes sir.
हाँ, तो दोनों चीज़ों में फ़र्क होता है, दोनों को अच्छे से ध्यान रखिएगा और इसको करिएगा ऐसे क्वेश्चंस को, ठीक है ना। तो फिलहाल मैं अपने वापस टॉपिक पे वापस आता हूँ। मैं आपको बता रहा था कौन सा रूल, मैं आपको बता रहा था गुणन रूल। गुणन रूल, प्रायिकता का गुणन नियम। तो प्रायिकता का गुणन नियम में पहले मैंने बताया आपको किसके लिए, स्वतंत्र घटना के लिए। और स्वतंत्र घटना के लिए जो बच्चों गुणन रूल होता है, स्वतंत्र घटना के लिए बच्चों जो गुणन रूल होता है, मैंने आपको बताया कि P A intersection B equal to P A into P B. अगर तीन घटनाएँ हों तो P A into B into C equal to P A into P B into कितना बेटा, पी सी, अगर तीन घटनाएँ हों तो। चलिए अब बात करते हैं परतंत्र घटना, है ना। परतंत्र घटना, परतंत्र घटना मतलब ऐसी घटनाएँ जो एक का होना दूसरे को प्रभावित करे, ऐसी घटना एक का होना, परतंत्र घटना मतलब एक का होना दूसरे को प्रभावित करे, बिल्कुल हाँ, दूसरे को प्रभावित करे, ऐसी घटनाओं को परतंत्र घटनाएँ बोलते हैं। तो इन घटनाओं में अगर दो घटनाएँ आपकी हुई हैं एक साथ, ए के बाद बी या बी के बाद ए हुई हैं, तो ए और बी के होने की प्रायिकता क्या होगी बेटा, इसका रूल याद कर लो। पहले ए घटित होगा और फिर अगर ए घटित हो चुका है तो ए के ऊपर कौन घटित होगा, बी घटित होगा। याद कर लो, ये मैंने पढ़ाया भी था आपको पिछली क्लास में कि ए और बी के होने की प्रायिकता ए घटित होगा और ए के ऊपर कौन घटित होगा, बी घटित होगा। दूसरा देखो, अगर आपने बी इंटरसेक्शन ए लिख दिया और आप कह रहे हो कि पहले बी को घटित करवाओ सर, तो पहले बी घटित होगा और बी के ऊपर कौन घटित होगा, ए घटित होगा, ठीक है ना। बी के ऊपर कौन घटित होगा, ए घटित होगा। क्लियर हो गया?
ज़ोर से बोलो, क्लियर है?
Yes sir.
हाँ। तो दो ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं। अब आइए इन पर हम क्वेश्चन देख लेते हैं, है ना? इन पर हम क्वेश्चन देख लेते हैं। देखो क्वेश्चन मैं कैसे लिखता हूँ। बावन ताश की पत्ती में से में से दो इक्के एक साथ, दो इक्के एक साथ निकाले जाने की प्रायिकता क्या होगी? प्रायिकता क्या होगी? दो इक्के एक साथ निकाले जाने की प्रायिकता क्या होगी? दूसरा क्वेश्चन मैं इधर लिख रहा हूँ। बावन ताश के पत्तों में से, बावन ताश के पत्तों में से दो इक्के एक के बाद एक एक के बाद एक निकाले जाने के, मतलब पहले पहला निकाला, फिर उसके बाद दूसरा निकाला, एक के बाद एक निकाले जाने की की प्रायिकता क्या होगी? देखो बेटा, अब इस क्वेश्चन से बहुत सारे कंसेप्ट आपके क्लियर होंगे। पहला, प्रायिकता दो इक्का, इक्का को इंग्लिश में एस बोलते हैं, तो टू एस इक्वल टू, देखो कुल कितने आउटकम आएँगे, 52 में से दो पत्ते खींचना, नीचे आएँगे 52 सी टू, क्योंकि तो टोटल दो कुल घटनाएँ, कुल आउटकम बावन पत्तों में से दो पत्ते खींचने के तरीके 52 सी टू, और ऊपर कितने पत्ते हैं इक्के के, चार पत्तों में से दो पत्ते खींचने के तरीके फोर सी टू। चलो अब हल कर दो, फोर सी टू मैंने सिखा रखा है। फोर सी टू कैसे हल होता है, चार से दो कदम पीछे चार गुणे तीन, और इधर भी दो से दो कदम पीछे दो गुणे एक, fifty two C two, fifty two से दो कदम पीछे fifty two into fifty one, और इधर भी दो कदम पीछे two into one, two into one से two into one cancel, four into three divided by fifty two into fifty one. चलो काट दो, चार से कितने बार तेरह बार, और तीन से कितने बार सत्रह बार, आंसर एक बटे तेरह गुणे सत्रह। ये नोट हल कर देना जो भी हो। ये क्या हुई, ये बावन ताश के पत्तों में से दो पत्ते एक साथ खींचने की प्रायिकता। ठीक है, अब दूसरा तरीका देखो, दूसरा देखो इसको। अब आपने पहले पहला पत्ता खींचा है ए वन, उसके बाद दूसरा पत्ता खींचा है A two, P A one intersection A two. हाँ, अब एक इक्का खींच लिया तो एक इक्का खींचने के बाद कुल इक्के कितने हो जाएँगे? तीन, क्योंकि पहले थे चार और अगले में कितने आ जाएँगे? तीन। मतलब पहला इक्का खींचा जाना दूसरे इक्के को प्रभावित कर रहा है, क्योंकि पहले इक्के के केस में कितने खिलाड़ी, कितने पत्ते थे? चार पत्ते थे। और अगला जब खींचोगे पत्ता तो कितने पत्ते थे? तीन पत्ते हो गए। मतलब एक ऐसी घटना है, मतलब यहाँ से पता चल रहा है कि ये परतंत्र घटना है। कैसी घटना है ये? ये परतंत्र घटना है। तो आओ भाई, क्या सिखाया है मैंने आपको formula? P A one multiply by P A one के ऊपर ए टू। चलो पी ए वन मतलब स्वतंत्र रूप से ए वन, उसके बाद पी ए वन के बाद ए टू। चलो कैसे करते हैं हल देखो। P A one, A one मतलब पहला इक्का खींचो, तो पहले इक्के में कितने इक्के खींचेंगे? चार पत्ते हैं, चार में से एक इक्का निकालना है और नीचे कितने हैं? फिफ्टी टू सी वन, ये हो गया। मल्टीप्लाई, अगर पहला पत्ता खिंच चुका है तो दूसरा इक्का निकालो, अगर पहला इक्का खिंच चुका है तो पहले इक्के के खींचने के ऊपर दूसरे इक्के के निकालने की प्रोबेबिलिटी। तो पहला इक्का अगर खिंच चुका है तो टोटल पत्ते कितने बच गए? 51 बच गए, तो 51 सी वन। और इक्के कितने बचे हैं? थ्री बचे हैं, तो थ्री सी वन। देखो भाई आंसर सेम आ रहा है, four upon fifty two multiply by three upon fifty one. काट दो इसको, फोर वन जा फोर, और ये कितने बार जाएगा? ये थर्टीन बार जाएगा, है ना। फोर थर्टीन जा फिफ्टी टू और थ्री वन जा थ्री और ये सेवनटीन बार जाएगा, तो आंसर हो गया one upon thirteen into seventeen. Yes, तो दोनों एक ही बातें हैं, है ना। चाहे आप इस तरीके से ज्ञात करो चाहे इस तरीके से ज्ञात करो, बट जब क्वेश्चन आपको सामने आता है तो आपको इस तरीके से लिखा रहेगा तो आपको इस तरीके से अपना आंसर देना पड़ेगा। और अगर कहेगा डायरेक्टली दो पत्ते निकाले जाएँ तो आपको इस तरीके से निकाला जाए। दोनों बातें एक ही हैं, है ना, बट लिखने का तरीका अलग अलग हो जाता है। मतलब याद रखिएगा कि कॉम्बिनेशन जो होता है वो ऑलरेडी परतंत्र के ही सिद्धांत पर काम करता है। जैसे आपने यहाँ पे डायरेक्टली परतंत्र लगा दिया तो आपको पता नहीं चला, मगर अंदर वो परतंत्र चीजें हो चुकी हैं। कॉम्बिनेशन ऑलरेडी परतंत्र, मतलब देखो ना आंसर दोनों के सेम आ रहे हैं। तो चाहे आप इस तरीके से करो चाहे इस तरीके से करो, बट क्वेश्चन में दिया रहेगा तो इस तरीके से करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो दो इक्के एक के बाद एक बोला जाए तो पहले पहला निकालो और उसके बाद फिर दूसरा निकालो, ठीक है।
Yes sir.
हाँ बेटा अच्छे से इसको नोट कर लो, ये बहुत बढ़िया कंसेप्ट मैंने आपको बताया है, इससे आपकी बहुत सारी अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाएगी। मतलब दिखावा अलग अलग है मगर दोनों के अंदर चीजें एक ही हैं।
ठीक है ना? आपको शुरुआत में देख के लगेगा कि दोनों क्वेश्चन अलग अलग है, बट देखा जाए तो दोनों क्वेश्चन का आंसर सेम आ रहा, मतलब है वो एक ही काम हो रहा है, मगर अलग अलग तरीके से हो रहा है। कि जैसे आप गए किसी सब्जी शादी पार्टी में तो आपको बोला गया कि इडली डोसा खाने की प्रोबेबिलिटी निकालो, तो भाई इडली भी खाओगे डोसा भी खाओगे, है ना, इडली के, और फिर कहा गया इडली के बाद डोसा खाने की प्रोबेबिलिटी निकालो, ठीक है ना। हालाँकि यहाँ पे इडली डोसा का एग्जाम्पल सही नहीं बैठेगा, क्योंकि इडली और डोसा एक दूसरे से इंडिपेंडेंट है, क्योंकि वो भी अलग चीज़ है ये भी अलग चीज़ है, और ऐसा कोई ऐसा कोई डिपेंडेंस नहीं बचेगी कि इडली खा ली हो तो डोसा नहीं खाओगे, डोसा खा ली हो तो इडली नहीं खाओगे। तो ये एग्जाम्पल यहाँ पे फिट नहीं बैठेगा। फिर भी एक मन में, क्योंकि ये समझ लो कि यहाँ पे डिपेंडेंट केस है, क्योंकि अगर आप एक इक्का खींच लोगे तो अगले इक्के आने की प्रोबेबिलिटी कम हो जाएगी, क्योंकि पहले चार इक्के थे और अब तीन इक्के बचे, तो प्रोबेबिलिटी निश्चित रूप से कम हो जाएगी। तो ऐसी प्रोबेबिलिटी जहाँ पे कम ज़्यादा होती रहती हैं, इनको बोलते हैं हम डिपेंडेंट इवेंट या परतंत्र घटनाएँ। नोट करिए इसको, बहुत बढ़िया कंसेप्ट बताया यहाँ पे मैंने। चलिए देखिए, जैसे मुकुल ने यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है कि शादी में जाने पर एक साथ दो रसगुल्ले खाने की प्रायिकता और दूसरा एक के बाद एक रसगुल्ले खाने की प्रायिकता। हाँ, अब देखिए, अगर आपके पास जो शादी में जो बाउल रखा हुआ है, उस बाउल में आपके पास यदि 52 रसगुल्ले रखे हुए हैं, है ना, 52 रसगुल्ले अगर आपके पास रखे हुए हैं, तो ये क्वेश्चन जो है बन गया डिपेंडेंट का, बिल्कुल बन गया, बिल्कुल सही है। अब यदि ये 52 रसगुल्ले रखे हुए हैं तो ये क्वेश्चन बन गया डिपेंडेंट का। तो शादी में जाने के बाद दो रसगुल्ले खाने और एक के एक रसगुल्ले खाने, भाई दो रसगुल्ले खाओगे तो दो रसगुल्ले आपको खाने हैं और एक के बाद एक रसगुल्ला खाना है। तो भाई लो 52 सी टू, एक मिनट, यहाँ पे क्या बनेगा भाई, दो रसगुल्ले खाने हैं ना, तो कोई और चॉइस तो दीजिए तब तो बनेगा ये, रसगुल्लों के साथ कुछ और मेरे को मिलेगा तब तो मैं प्रोबेबिलिटी निकाल पाऊंगा। भाई बावन रसगुल्ले दिए गए हैं और बावन में से आपको दो रसगुल्ले खाने हैं, ठीक है ना। मतलब बात वही हो गई कि आपके पास टोटल पत्ते फिफ्टी टू हैं और फिफ्टी टू में से आपको दो पत्ते खींचने हैं, है ना। तो दो पत्ते कोई भी आप निकाल सकते हो, फिफ्टी टू सी टू तो नीचे आ जाएगा, फिफ्टी टू सी टू और ऊपर कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। तो बावन में से दो रसगुल्ले खींचने की प्रोबेबिलिटी, अब देखो भाई, अब सारे रसगुल्ले एक जैसे, अब देखो ये क्वेश्चन थोड़ा बहुत हाई लेवल में जा रहा है क्योंकि परमुटेशन कॉम्बिनेशन दूसरे तरीका लग जाए, क्योंकि सारे रसगुल्ले एक जैसे हैं, सारे रसगुल्ले जो हैं वो एक जैसे हैं, तो कोई भी दो रसगुल्ले आप निकाल लो, कोई भी दो रसगुल्ले निकाल लो। अब यहां पर अपने पास में 52 सी टू का कंसेप्ट नहीं लगेगा, ओके, क्योंकि कार्ड तो अलग अलग होते हैं, तो कार्ड में क्या करना पड़ता है आपको कि अलग अलग कार्ड निकालने पड़ते हैं, बट यहाँ पे सारे रसगुल्ले वही काले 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 दिख रहे हैं, उनमें कोई आपको डिफरेंस नहीं दिख रहा है, है ना, उनमें कोई आपको डिफरेंस दिखाई नहीं दे रहा है। तो डायरेक्टली यहाँ पे कितना आ जाएगा, 52 ही आएगा। चलो डन।
Yes sir.
हाँ, अगर मतलब एक जैसे है ना वो सारे के सारे, भाई ताश के पत्ते तो अलग अलग होते हैं, तो ताश के पत्ते अलग अलग होने में नीचे 52 सी टू बन जाता है। चलिए अगला कंसेप्ट पे चलते हैं। तो अगला कंसेप्ट आप देखिए तीन के लिए, probability A intersection B intersection C. हाँ, probability A intersection B intersection C कैसे करेंगे, इक्वल टू सबसे पहले ए को हो जान दो, मल्टीप्लाई ए हो जाने के ऊपर बी को कर डालो, मल्टीप्लाई प्रोबेबिलिटी ए और बी घटित हो चुके हैं तो किसको कर डालो, सी को। लिख लो, ये है गुणन रूल प्रोबेबिलिटी का, प्रोबेबिलिटी का मल्टीप्लिकेशन रूल। कैसे हल करते हैं देखो, अगर आपके पास तीन किंग दिए गए हैं, king one, king two, king three, king one, king two, king three, आपको तीन किंग निकालने की प्रोबेबिलिटी है, तीन किंग निकालने हैं आपको, एक के बाद एक तीन किंग। तो सबसे पहले पहला किंग खींचोगे, king one, multiply by king one के ऊपर किंग टू निकलेगा, मल्टीप्लाई बाई किंग वन और किंग टू अगर खींचे जा चुके हैं तो क्या निकलेगा, किंग थ्री। ये रूल लगेगा बेटा प्रोबेबिलिटी में। चलिए इसको सॉल्व कर देता हूं मैं, है ना, इसको सॉल्व कर देता हूं। नंबर वन, पहला किंग खींचा आपने, किंग के कितने केस होते हैं, four C one upon fifty two C one. ये लो भाई, पहले किंग के खींचने की प्रोबेबिलिटी निकल गई। दूसरे किंग के, के अगर पहला किंग खींचा जा चुका है तो उसके ऊपर दूसरा किंग निकालो। भाई पहला किंग आप खींच चुके होगे तो टोटल तीन पत्ते बचे होंगे किंग के, तो थ्री सी वन और नीचे कितना आ जाएगा, fifty two C, fifty one C one, क्योंकि एक किंग तो कम हो चुका है। अगला देखो, दो पत्ते आपने खींच लिए, दो किंग आपने खींच लिए हैं, तो अब कितने किंग बचे हैं, अब बचे हैं दो किंग, तो टू सी वन और पत्ते कितने बचे, फिफ्टी सी वन, तो आंसर कितना, four into three into two और नीचे fifty two into fifty one into fifty. Note कर लीजिए, <clears throat> एक के बाद एक तीन किंग निकालने की प्रोबेबिलिटी। तो ये डिपेंडेंट इवेंट का चमत्कार आपको दिख रहा है, है ना, मतलब प्रतिबंधी घटनाएं इस प्रकार से हल होती हैं। बोलो क्लियर है सभी बच्चों को, एक बार यस बोल दो।
Yes sir. Yes sir.
ठीक, चलिए अब अगला कंसेप्ट जो है वो है टोटल प्रोबेबिलिटी। टोटल प्रोबेबिलिटी, परिणामी प्रायिकता, इसे कुल प्रायिकता भी कहते हैं, टोटल प्रोबेबिलिटी या परिणामी प्रायिकता भी इसे कहते हैं। आइए देखते हैं परिणामी प्रायिकता किस प्रकार से हल होती है। पहले इसके कंसेप्ट को समझो। इसका कंसेप्ट इस तरीके से है, मान लो आपके पास ये कोई घटना है और इस घटना के कई पार्ट हैं। घटना ए है, घटना ए का मतलब है, ए का मतलब है भारत का जीतना, इंडियन क्रिकेट टीम का जीतना, भारत की जीत, ये ए का मतलब है। और इस ए के कुछ शेयर होल्डर हैं, इस ए के शेयर होल्डर हैं। ए का शेयर होल्डर है ई वन, ई वन मतलब शिखर धवन की batting, E two Rohit Sharma, E three Virat Kohli, E four Surya Kumar Yadav. इस तरीके से चलते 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 कितने घटक हैं, ई एन लास्ट में, E one, E two, E two, E three, E three, three, E N है, ठीक है ना। और ये जो ए है, ए का मैं आपको जोन दिखा रहा हूं, अभी तो ए मैंने पूरा बना दिया था, ए पूरा नहीं है, ए का मैं आपको जोन दिखा रहा हूं। मान लो ए का जोन ये वाला है, रेड कलर का जोन ए का है। ये देखिए इतने के अंदर जो ए है इतनी है, थोड़ा सा और ज़्यादा बढ़ाना चाहिए था मेरे को बड़ा। मान लीजिए ए का जोन यहां तक जा रहा है, यस, ये है ए का जोन। दिखा? बोलो क्लियर है?
No sir.
नहीं है क्लियर? एक मिनट, चलिए तो इसको मैं येलो कलर से शेड कर रहा हूं एक बार ए का,
दिख रहा है सर।
अब आपको क्लियर दिखेगा, ठीक है ना। अब हाँ ये देखो, तो बाहर इवेंट ई है, बाहर का इवेंट जो है वो यूनिवर्सल सेट है, और अंदर की इवेंट आपकी जो गोल छल्ले में दी गई है वो क्या है अपने पास में, वो ए है, ठीक है ना। अंदर की जो इवेंट है वो दी गई है वो ए है। एक काम मैं करता हूँ, मैं इसको गोल छल्ले को भी रेक्टेंगुलर शेप में बदल देता हूँ तो आपको दिक्कत नहीं होगी। ये लीजिए, मैं इसको रेक्टेंगुलर शेप में बदल देता हूँ तो आपको और क्लियर हो जाएगा।
ये लो भाई, अब तो बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। चलो एक बार फिर से हो जाए तो। मान लीजिए आपके पास में ये इंडिया की जीत है, जो ए दिख रहा है वो भारत की जीत है, और ई वन, ये ई वन का शेयर है। ई वन मतलब शिखर धवन की बैटिंग, ई टू मतलब रोहित शर्मा की बैटिंग, ई थ्री मतलब विराट कोहली का शेयर, ई फोर मतलब ये सब अलग अलग खिलाड़ियों के शेयर दिए गए हैं, और ये लास्ट में ई एन दिया है, लास्ट वाला खिलाड़ी रविचंद्रन अश्विन, ये उसका शेयर है। अब आप ध्यान से देखो, यदि मैंने कहा गया कि ये सारा कुछ हो रहा है तो भारत के जीतने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, पी ए आपको बतानी है, ए मतलब इंडिया का जीतना। तो चलिए सबसे पहले पी ई वन, खिलाड़ी ई वन के खेलने की प्रायिकता, मतलब पी ई वन उस मैच में खेलता है कि नहीं खेलता है, और अगर खेलता है तो उसके खेलने के ऊपर इंडिया को जिताने की प्रोबेबिलिटी, पहली चीज। दूसरा P E two multiply by P A oblique E two, फिर इसी तरीके से करते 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 लास्ट वाला खिलाड़ी की probability P E N multiply by P A upon कितना ई एन, ये चलेगा, इसको नोट कर लो। ओके, ये कंसेप्ट आप नोट कर लीजिए। ये है कुल प्रायिकता निकालने का तरीका, कुल प्रायिकता या परिणामी प्रायिकता, कुल प्रायिकता या परिणामी प्रायिकता। P E one multiply by P E A upon E one plus P E two multiply by P A upon E two plus P E N multiply by P A upon P E N E N. चलो भाई नोट कर लो इसको। तो ये क्वेश्चन एक दूसरा क्वेश्चन है, बट मैं इससे आपको कुल प्रायिकता का क्वेश्चन निकलवाऊंगा। देखिए क्या है क्वेश्चन आपके पास में, आपके पास है बैग ए और बैग बी, दो बैग हैं आपके पास में, ठीक है ना। आपके पास में दो बैग दिए गए हैं, बैग ए और बैग बी, और बैग ए और बैग बी दो बैग हैं, उनमें से आपको एक लाल गेंद निकालनी है, ठीक ना। तो कुछ सीन ऐसा है, बैग ए है, बैग बी है और आपको लाल गेंद निकालनी है। तो ये आपका प्रायिकता हो गई लाल बॉल निकालने की, रेड। और रेड में कुछ शेयर बैग ए का है और कुछ शेयर बैग बी का है। तो कितना दिया है, चलो जितना दिया उससे मुझे मतलब नहीं है, ये मैंने मान लिया कि इतना शेयर है बैग ए का और इतना शेयर है बैग बी का। यस, ठीक है ना। ए ले लो ये इस तरफ का और बी ले लो इस तरफ का, आपके समझने के लिए थोड़ा सा बैग बी, ठीक है ना। आपको ये डायग्राम वगैरह नहीं दिया रहेगा एग्जाम में, बट, अ, मैं समझा रहा हूँ इस तरीके से। ये बैग ए का शेयर है, बैग बी का शेयर है। आपको निकालनी है रेड बॉल की प्रायिकता। तो प्रोबेबिलिटी रेड मैं लिख रहा हूं, कैसे निकालेंगे प्रोबेबिलिटी रेड। सबसे पहले बैग ए का चुनाव into P red oblique bag A plus bag B का चुनाव into probability red oblique bag B. तो बैग ए का चुनाव मल्टीप्लाई बाई बैग ए में से रेड बेन, रेड गेंद निकलने की प्रायिकता और बैग बी का चुनाव मल्टीप्लाई बाई बैग बी में से रेड बॉल निकलने की प्रायिकता। यहां पर दो ही खिलाड़ी हैं, बैग ए और बैग बी। मतलब यदि मैं खिलाड़ी के टर्म्स में इसको परिभाषित करूं तो दो ही यहां पर अपन को दिख रहे हैं, एक बैग ए दिख रहा है और एक बैग बी दिख रहा है, ठीक है। तो आइए फिर निकालते हैं प्रोबेबिलिटी। दो बैग हैं तो दोनों बैग में से एक बैग के निकालने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, P A equal to one upon two और पी बी कितनी होगी, वन अपॉन टू। चलो तो फिर निकाल ली जाए total probability. Probability red equal to P A, P A कितना है one upon two multiply by P A में से रेड बॉल। देखो ऊपर, ऊपर देखो, कह रहा है बैग ए में तीन सफेद और चार लाल गेंदे हैं। देखो यहां पर तीन सफेद, बैग ए में तीन है सफेद और चार है लाल। इधर देखो फोर रेड ये है। और बैग बी में पांच सफेद, मतलब व्हाइट में पांच हैं और छह लाल हैं, मतलब रेड में कितनी आ रही हैं, छह आ रही हैं। तो आपको बताना है कि एक गेंद निकाली जाती है उसके रेड होने की प्रायिकता क्या होगी, लाल होने की प्रायिकता क्या होगी। दो केस बनेंगे, या तो बैग ए से निकालो तो bag A multiply by P red upon bag A, या प्लस बी हो जाएगा, पी बी बैग बी का चुनाव करो और बैग बी से भी कौन सी गेंद प्राप्त करी आपने, रेड प्राप्त करी। यही चीज बच्चों मैंने दोबारा लिख दी आपको समझाने के लिए। अब फाइनली आंसर निकालता हूं। बैग ए कितना हो गया, वन बाई टू। अब बैग ए में से रेड, बेटा बैग ए में टोटल बॉल कितनी है, ध्यान से देखो, तीन और चार सात, सात में से सेवन सी वन, सात में से एक गेंद निकालो और वो रेड होनी चाहिए। तो रेड कितनी आपके पास, फोर है, तो फोर सी वन। बोलो ये बात समझ में आई कि नहीं आई?
एक सेकेंड, कि भाई probability of red ball equal to probability of bag A, <clears throat> तो बैग ए के निकलने के कितने चांस है, वन बाई टू, और ए में से red ball equal to total red ball कितनी है, चार और तीन सात, तो सात बॉल में से बैग ए में सात बॉल हैं जिसमें से रेड चार हैं, तो four C one upon seven C one. बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? <clears throat> बोलो भाई क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
अगला देखो, one upon two bag B का वन अपॉन टू, ये लिख दिया बैग बी का, मल्टीप्लाई बाई बैग बी में से रेड बॉल, बैग बी में टोटल बॉल कितनी है, छह लाल और पाँच वाइट, मतलब टोटल बॉल है ग्यारह, और ग्यारह में से आपको ग्यारह बॉल में से आपको रेड बॉल निकालनी है, तो नीचे eleven C one out of, out of eleven C one में से कितनी निकालनी है, रेड कितनी है छः, तो कितना हो गया सिक्स सी वन, ठीक है ना। अब इसको हल कर दीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा। मैं ऊपर थोड़ी सी जगह है हल कर देता हूं, देखिए क्या आएगा, one upon two multiply by four by seven plus one upon two multiply by six upon eleven. Note कर लीजिए, ये हैं एक लाल गेंद निकालने के तरीके, ये हैं एक लाल गेंद निकालने के तरीके। बोलो एकदम क्लियर है कि नहीं है?
Yes sir.
हाँ, फिर से एक बार लिख देता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये। क्या था? P red ball equal to, और दो पार्टी थी, एक रे-, ए, एक थी बैग ए और एक थी बैग बी। तो पहली पार्टी मैदान में उतरी पी ए, और हमने पार्टी ए से रेड बॉल मांगी, रेड अपॉन ए। फिर दूसरी पार्टी मैदान में उतरी पी बी, फिर हमने पार्टी बी से रेड बॉल मांगी, पी रेड अपॉन बी। और अगर तीसरी पार्टी होती तो मैदान में तीसरी पार्टी को भी उतार देते। ओके, नोट कर लो इसको। चलिए, तो अब आते हैं इस चैप्टर के लास्ट कंसेप्ट पे, जिसका नाम है बेस का प्रमेय, यानी कि बेस थ्योरम। बेस थ्योरम क्या काम में आती है बच्चों? अब अभी जो मैंने आपको बताया पी ए, पी ए मतलब कुल प्रायिकता, ये इस बेस थ्योरम में बहुत काम में आएगी। हाँ, ये इस बेस थ्योरम में बहुत काम में आएगी। जो मैंने अभी सवाल बताया था, ये बताया था, मैंने कहा कुल लाल गेंद निकालने की कुल प्रायिकता, ये इसका थोड़ा सा हिस्सा है। ऊपर जो दिया गया प्रश्न नंबर 20 है उसका उत्तर ये नहीं है, इससे मैंने थोड़ा सा प्रश्न निकाला है।
है ना। मैंने केवल क्या निकलवाया है, लाल गेंद निकलने की प्रायिकता निकलवाई है। अब आगे समझो तो और अच्छा समझ में आएगा। तो अभी तक मैंने बेस का प्रमेय लगा, बेस का प्रमेय सीखना है जिसका थोड़ा सा हिस्सा रहेगा कुल प्रायिकता। तो पीछे वाला फॉर्मूला इसमें इस्तेमाल होगा जो आपने इस्तेमाल किया था। क्या था, मैं लिख देता हूं, P A equal to P पहली घटना की प्रोबेबिलिटी अपॉन पहली घटना के ऊपर ए के होने की प्रायिकता प्लस पी ई टू दूसरी घटना मल्टीप्लाई बाई पी दूसरी, उल्टा लिख दिया मैंने ये, हाँ ठीक तो लिखा था, पी ई वन के ऊपर ए, दूसरी घटना इंटू पी ई टू के ऊपर A plus up to up to up to up to करके ऐसे। ये मैंने फॉर्मूला लास्ट वाला लिख लो, P E N N V घटना इंटू एन वी घटना के ऊपर ए के होने के चांसेस। ये प्रोबेबिलिटी मैंने आपको बताई कुल प्रायिकता। अब बेस का प्रमेय कहां पर यूज होता है बच्चों, जब भी आपको समझ में आए कि यार ये तो उल्टा पूछ रहे हैं, कुछ उल्टा पूछ रहे हैं, रिवर्स, प्रतिलोम, विपरीत, तो ये समझ जाना कि बेस क्या थ्योरम है। कैसे? आपने सोचा सुना होगा कि सचिन तेंदुलकर या विराट कोहली अगर बैटिंग करे तो भारत जीतता है। मतलब ये बात सही है कि भाई एक खिलाड़ी बैटिंग करे, पी कि विराट बैटिंग कर रहे हैं और विराट जो है भारत को जिताएं जिताएं। बट आपने कभी-कभी ये भी देखा होगा मैच में कि भारत जब जब जीतता है, मैच में चलता है ना, भारत जब जीतता है तो विराट कोहली जो हैं 50 से ज़्यादा रन बनाते हैं। ये भी लिख करके आता है कि अगर भारत जीतता है तो उसमें विराट का शेयर कितना होता है। तो दो प्रकार की प्रोबेबिलिटी है, एक कि विराट ने सेंचुरी लगाई और इंडिया जीत गई, ये तो समझ में आता है। और दूसरी प्रोबेबिलिटी जो विलोम प्रतिलोम प्रोबेबिलिटी है, जो रिवर्स प्रोबेबिलिटी है, वो कहती है कि अगर भारत जीत जाता है तो बताइए, प्रोबेबिलिटी लगाइए कि विराट के शतक लगने की क्या प्रायिकता रही होगी। जी हाँ, ये कहलाती है रिवर्स प्रोबेबिलिटी अप्रोच और इसको बेस थ्योरम कहते हैं। मैं कहूं कि आप के पास दो थैले हैं, दो थैले हैं आपके पास में, और दो थैले में से आप रेड बॉल निकालिए। तो रेड बॉल निकालने की प्रायिकता मैंने आपको अभी समझा दी क्या थी, वो तो रेड बॉल निकालने की प्रायिकता थी। अब मैं कहूं कि ये गिवन है कि आपके हाथ में आपने सिलेक्ट करी हुई रेड बॉल है, तो बताइए अगर सिलेक्ट की हुई गई बॉल रेड है तो इसके दूसरे थैले में से खींचे जाने की प्रायिकता क्या होगी। मतलब भाई थैले में से गेंद निकलवाते हो तब तक तो सही है, तब तक तो सीधी बात है, बट अगर आप गेंद में से थैले की पहचान करवाओ तो ये तो उल्टी बात है। तो यहाँ पर क्या लगेगी? बेस थ्योरम। जी हाँ, यहाँ पर लगेगी बेस थ्योरम। गेंद में से थैला नहीं, थैले में से, ओह सॉरी, थैले में से गेंद नहीं, गेंद में से थैला, उल्टा। तो जब भी उल्टी अप्रोच लगे तो समझ जाओ बेस थ्योरम है। तो आओ इसका फॉर्मूला हम बना देते हैं। इसका फॉर्मूला ये है कि अगर देखो पहले क्या था, पहले ये था कि अलग-अलग खिलाड़ी का शेयर था और भारत जीतता था। तो आपको याद होगा कि भारत के जीतने की प्रायिकता मैंने बताई थी P E one into P E one के शेयर ऊपर भारत का जीतना plus P E two into P E two के खेलने पर भारत के जीतने की प्रायिकता plus dot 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 P nवे खिलाड़ी की प्रायिकता मल्टीप्लाई बाई एनवे खिलाड़ी के खेलने पर इंडिया के जीतने की प्रायिकता। ये मैंने आज आपको बताया। अब देखो उल्टी प्रायिकता क्या कहेगी। उल्टी प्रायिकता कहेगी पी अगर भारत जीत चुका है तो, अगर भारत जीत चुका है तो, अगर भारत जीत चुका है तो कौन सा खिलाड़ी ले लेते हैं टू नंबर को, विराट कोहली के खेल शतक की प्रोबेबिलिटी क्या होगी या विराट कोहली के खेलने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, जो भी है। ओके, तो पी ए इंडिया जीत चुका है तो आपको इंडिया के जीतने के ऊपर ई टू की प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि ई टू की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तो बना दो भाई साहब, अभी मैंने आपको फॉर्मूला पढ़ाया है पी ए कंडीशनल बी का, याद करो क्या पढ़ाया था, पी ए कंडीशनल बी, अरे क्या लिख दिया मैंने, मैंने क्या फार्मूला पढ़ाया था आपको, P A conditional B A upon B, A upon B equal to P A intersection B upon P B. बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे क्या आएगा, P E two intersection A upon कितना, P A, P E two intersection A upon P A, ये आ जाएगा। ओके, अब मैं क्या लिख सकता हूँ, देखिए अब मैं लिख सकता हूँ नीचे तो पी ए है ही है, ओके, और ऊपर क्या लिखूंगा, ऊपर मैं लिखूंगा P E two multiply by P A oblique E two. Yes, note कर लीजिए, अच्छे से फॉर्मूला बना लीजिए क्योंकि सारी चीज़ आपको बताई जा चुकी है। तो देखिए P E two multiply by P A oblique E two, तो पी ए की जगह कौन आएगा, जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले पढ़ाया, ये जो पढ़ाया था मैंने, ये आएगा। तो रख दो P E two into P A oblique E two और नीचे सारे केसेस, सारे खिलाड़ी नंबर वन से लेके नंबर इलेवन तक सबके शेयर भर मारो। तो पहले पी ई वन उतरा, अपना शेयर दिया जीत में ए में ई वन योगदान, plus dot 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 P E N into P A oblique E N. कुछ भी नहीं बनता, अगर आपको ये फॉर्मूला बनता है तो आपका काम चल जाएगा। नोट कर लीजिए, ये फॉर्मूला है। अब इस पर वो न्यूमेरिकल करवाऊंगा मैं, जो मैं आपको अभी करवाया था। चलिए करिए इसको सॉल्व करिए, जल्दी से नोट कर लीजिए इसको, डन बोल दीजिए। चलिए, तो बेस थ्योरम का कंसेप्ट डेवलप हो चुका है। अब इसके बाद ये क्वेश्चन कराते हैं। क्वेश्चन में सबसे पहला आपका काम है, क्या कह रहा क्वेश्चन को समझ लीजिए। क्वेश्चन क्या कह रहा, बैग ए में तीन सफेद बॉल और चार लाल गेंदें हैं। तो लियो भाई, कुछ ऐसा डायग्राम टाइप का बना लो अपने समझने के लिए। ये बैग ए वाली पार्टी है और इधर बैग बी वाली पार्टी है। बैग ए में तीन सफ़ेद और चार लाल गेंदें हैं। बैग बी में पांच सफ़ेद और छह लाल गेंदें हैं। इन थैलों में से एक गेंद यदृच्छया निकाली जाती है और वह लाल पाई गई। लियो भाई साहब, मतलब सबसे पहले गेंद लाल पाई गई, जैसे ये पता चला कि भारत जीत गया, वैसे गेंद लाल पाई गई। तो अगर गेंद लाल पाई गई है तो, अगर गेंद लाल पाई गई है तो बैग बी से इस गेंद को निकालने की प्रायिकता ज्ञात करो। क्या प्रायिकता है कि ये बैग बी में से खींची गई होगी? ओके, तो डायग्राम में पूरा बना देता हूं। सबसे पहले ये देख लिया आपने, यहां पर देख लीजिए ये सारा मामला है। ये लाल गेंद की प्रायिकता पाई गई है, तो यहां पर कौन बैठा है? लाल। तो रेड की प्रायिकता भी आप निकालेंगे जैसे मैंने आपको सिखाया है। देख लीजिए तीन सफ़ेद है, चार लाल है। ओके, तो चार यहाँ पे रेड है और यहाँ पे पांच सफ़ेद है, छः यहाँ पे रेड है, सिक्स रेड है, यहाँ पे तीन सफ़ेद बॉल्स हैं और यहाँ पे कितनी सफ़ेद बॉल्स हैं, यहाँ पे फाइव सफ़ेद बॉल्स हैं। और आपको अब निकालना है कि यदि खींची गई गेंद रेड है तो इसके बैग बी में से होने की प्रोबेबिलिटी ज्ञात कीजिए। तो मैं आपकी मदद कर देता हूं। बैग ए की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी? वन बाई टू, क्योंकि टोटल बैग दो हैं। बैग बी की प्रोबेबिलिटी भी कितनी होगी? One by two. अब आपको कंसेप्ट लगाना है, तो क्या कंसेप्ट था? नीचे आता है पी आर, इधर आता है P B multiply by P, अगर बैग बी है तो आर। चलो बताओ भाई साहब, सॉल्व कीजिए। पीछे मैंने काफ़ी सारा हिस्सा इसका करवा दिया था, अब आप लोग दिमाग लगा के इसको सॉल्व करो, आपके पास दो मिनट है। चलिए देखिए अब मैं करवाता हूं इसका सोल्यूशन। तो सबसे पहले क्या है, क्वेश्चन पढ़ लिया अपन ने, क्वेश्चन समझ लिया। अब कह रहा है कि अगर खींची गई गेंद लाल हो तो इसके बैग टू में से, बैग बी में से खींचे जाने की प्रोबेबिलिटी निकालिए, ये इसमें पूछा जा रहा है ना।
अच्छा तो मैं एक बार बना देता हूँ। क्या पूछ रहा है इसमें? इसमें पूछा जा रहा है कि अगर खींची गई बॉल रेड हो तो इसके बैग बी में से निकलने की प्रोबेबिलिटी बताओ। तो अभी मैंने आपको बताया इसका फॉर्मूला, नीचे आता है पी रेड, ऊपर पी बी, जो लिखा उसी को लिख दो, और अगर बी ऊपर लिखा है तो कंडीशनल बनाने के लिए बी नीचे आएगा और ऊपर क्या आएगा, रेड आएगा, ये आएगा। चलो वैल्यू पुट कर दो, तो पी बैग टू या bag B oblique red ball. तो रेड बॉल निकालने के टोटल केसेस मैंने अभी आपको डेवलप करवाए थे पिछले वाले क्वेश्चन में। देखो इसी क्वेश्चन को लिया था ना मैंने, तो रेड बॉल मैंने आपको निकलवाई थी बेस थ्योरम के पहले। ये देखो ये निकलवाई थी रेड बॉल के। देखो रेड बॉल याद है कि नहीं याद है, बोलो।
Yes sir.
हाँ, तो रेड बॉल के टोटल केसेस कितने निकलेंगे देखो बेटा, चार बटे चौदह, इसको काट दो, लो काट दो इसको, दो से दो बार और दो से कितने बार, तीन बार, तो नीचे दो ऊपर दो और तीन पाँच, ओहो ये सात है और ये ग्यारह है, मेहनत करनी पड़ेगी। तो देखिए क्या है, दो बटे सात और तीन बटे ग्यारह, तो दो बटे सात और तीन बटे ग्यारह को हमको हल करना पड़ेगा। तो नीचे कितना आ रहा है, नीचे आ रहा है दो बटे सात प्लस तीन बटे ग्यारह प्लस तीन बटे ग्यारह। यदि इसको हल कर लूँ मैं तो ग्यारह और सात का आएगा सतहत्तर, इधर आ जाएगा बाईस, इधर आ जाएगा इक्कीस। ओके, तो बाईस और एक कितना हो गया, तीन और दो दो चार, तिरालीस बटे सतहत्तर नीचे आ गया है। चेक कर लेता हूँ एक बार मैं आंसर शीट से भी। यस, ये देखिए, एक मिनट एक मिनट, ये तो सिक्के वाला क्वेश्चन है भाई, अपन को तो गेंद वाला देखना है। हाँ ये देखिए, इसको सॉल्व किया गया है, तिरालीस बटे सतहत्तर आया ना अपना। ये देखो भाई साहब, P E one P into R oblique E one, P E two into P R oblique E two, ठीक है ना। तो हमारे पास जो चीज़ें थी हम उनको मिलान कर लेते हैं, या यहीं पर एक बार सॉल्व कर लेते हैं, ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यहीं पर मैं एक बार इसको सॉल्व कर लेता हूँ, देखिए कैसे सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन है, सबसे पहले क्वेश्चन देखिए। हाँ, बैग ए में तीन लाल बॉल हैं और चार, तीन सफ़ेद और चार लाल बॉल हैं, ठीक ना। ये देखो तीन सफ़ेद और चार लाल बॉल है, और बैग बी में पाँच सफ़ेद और छह लाल गेंदे हैं। तो डायग्राम मैं यहाँ भी बना देता हूँ आपको। ये ए पार्टीशन बी कर दिया, ठीक है ना। तो यहाँ पर लाल गेंदें कितनी हैं, तो ये देखिए डायग्राम क्लियर कर दिया मैंने आपके सामने। तीन सफ़ेद हैं, चार लाल हैं और पाँच सफ़ेद हैं और छह लाल हैं। अब सबसे पहले आपको निकालना है, क्या कह रहा है, यदि इनमें से एक गेंद यदृच्छया निकाली जाती है और वो लाल पाई गई। ओके तो सबसे पहले रेड की प्रोबेबिलिटी निकाल लेते हैं। फर्स्ट रेड, देखो इसने क्या ले लिया है, ई वन को ले लिया बैग ए और ई टू को ले लिया बैग बी। तो दोनों के बैग के चुनाव की प्रायिकता क्या होगी, one by two, one by two, बिल्कुल क्लियर है। दोनों के बैग के चुनाव की प्रायिकता कितनी होगी, वन बाई टू। और लाल गेंद निकालने की प्रोबेबिलिटी है बैग ई वन में से, देखिए तो bag E one bag A में से, तो bag A bag B, bag A में टोटल बॉल कितनी है, चार और तीन सात, और बैग बी में टोटल बॉल कितनी है, छः और पाँच ग्यारह। तो बैग ए में से लाल गेंद निकालने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, देखिए seven C one upon four C one, ठीक है ना। तो पहला P red upon E one equal to कितना हो जाएगा भाई साहब, देखिए यहाँ पे टोटल है अपने पास में कितनी बॉल है, सेवन सी वन है, तो नीचे आएगा सेवन सी वन और ऊपर कितना आएगा फोर सी वन, तो कितना आ गया फोर बाई सेवन। ये देखो बिल्कुल सही है। दूसरा रेड बॉल निकालो सेकंड में से, तो कितनी है सिक्स अपॉन इलेवन, तो सिक्स अपॉन इलेवन हो जाएगा। ये देखो टोटल हो गया सिक्स अपॉन इलेवन, डन। अब आपको क्या निकालना है, अब आपको निकालना है कि अगर ये पता है कि खींची गई बॉल रेड है तो इसके सेकंड बैग में से होने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तो क्या तरीका बताया था मैंने, यहां नीचे आती है total probability, probability of red ball, और ऊपर आता है क्या P E two into P R oblique E two. बस अब आपको ये वैल्यू रखना बच्चों, और कुछ नहीं, बस वैल्यू रख दो तो आपका आंसर आ जाएगा। तो टोटल प्रोबेबिलिटी आर निकालने का तरीका क्या होता है, टोटल प्रोबेबिलिटी आर निकालने का तरीका क्या होगा, नीचे क्या आएगा पहले ये देख लो, मैंने सिखाया अभी आपको टोटल प्रोबेबिलिटी कैसे निकालते हैं। तो टोटल प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए P E one multiply by P R oblique E one, फिर P E two into P R oblique E two, और ऊपर कितना है P E two into P R oblique E two. Yes, तो जो मैंने बताया, देखो आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है P E two by R, मतलब यदि खींची गई गेंद रेड है, अगर खींची गई गेंद रेड है तो सेकेंड बैग में से होने की प्रोबेबिलिटी, ठीक है ना। एक लाइन में यहाँ खुद लिख दूँगा कि P E two by R आपको निकालना है। ओके, तो चलो नीचे देखो टोटल केस आर के, रेड बॉल के कितने केस है, P E one into P R oblique E one plus P E two into P R oblique E two. देखो रेड बॉल के पी ई वन कितना है, एक बटे दो, चार बटे सात, एक बटे दो, छः बटे ग्यारह, ठीक है ना, जो मैंने आपको लिख करके बताया था। देखो दिखा देता हूं कहां पे लिखा था, ये लिखा है, हाँ, एक बटे दो गुणे चार बटे सात प्लस एक बटे दो गुणे छः बटे ग्यारह। ये देखो टोटल प्रोबेबिलिटी नीचे है रेड बॉल निकालने की, तो आपको ये लिखना पड़ेगा एक बटे दो गुणे चार बटे सात और एक बटे दो छः बटे ग्यारह। और ऊपर क्या चल रहा है, ऊपर चल रहा है P E two, P E two का मतलब कितना, one by two into P red oblique E two. तो रेड ऑब्लिक ई टू आपने कितना निकाला है, छः अपॉन ग्यारह। तो ये divided by one upon two into four by seven plus one upon two into six upon eleven. बच्चों एक चीज मैं आपको बता दूं, जो चीज आपको चाहिए वो पक्का रिपीट हो रही होगी ऊपर और नीचे। ये देखो ये चीज रिपीट हो रही है, हाँ बेस थ्योरम में आपको पक्का दिखेगा, क्योंकि शेयर निकालना है ना, तो इस तरीके से बस इसको सॉल्व कर लीजिए। और सॉल्व करने के बाद आपका आंसर कितना आ रहा है, twenty one upon forty three. तो जल्दी से मेरे को सॉल्व करके बताइए कि आपका आंसर मैच हुआ कि नहीं हुआ। आराम से सॉल्व कीजिए, जल्दबाजी मत कीजिएगा, बड़ा क्वेश्चन आएगा ये पांच मार्क्स का, आराम से सॉल्व कीजिए, बताइए मुझे। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन भी बेस थ्योरम के कंसेप्ट का है। बच्चों मैंने आपको बता दिया बेस थ्योरम को पहचानने का सीधा तरीका है, ये कुछ उल्टा पूछेगा आपसे, ठीक है ना। दुनिया थैले से सामान निकालती है, ये सामान निकाल करके थैला पूछेगा आपसे, समझ गए ना। आपके शरीर में जितने कपड़े पहने हो उसमें तीन पॉकेट हैं, एक ऊपर की और दो जेब नीचे के। तो ये ये नहीं पूछेगा कि फला जेब से पैसे निकालने की क्या प्रोबेबिलिटी है, ये पूछेगा कि जेब से पैसे निकालने हैं तो फला पॉकेट की क्या प्रॉपर्टी होगी। मतलब ये पैसों से पॉकेट निकलवाएगा, और वैसे जानते हो कि पॉकेट से पैसे होते हैं। चलो आ जाओ फिर इसी बात पे एक क्वेश्चन हो जाए। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, तीन अभिन्न थैले ए बी सी दिए गए हैं। लियो भाई, देखते ही मन में लड्डू फूटा, तीन थैले हैं तो तीनों की प्रोबेबिलिटी दोनों की, तीनों की one by three, one by three, one by three होगी। प्रत्येक में दो दो पुस्तकें हैं। थैले ए में दोनों गणित की हैं, बहुत बढ़िया, दोनों गणित की हैं। थैले बी में दोनों रसायन की हैं। थैले सी में एक गणित और एक रसायन की है। एक विद्यार्थी यदृच्छाया एक थैला चुनता है और उसमें से यदृच्छाया एक पुस्तक निकालता है। पहली पुस्तक गणित की है, बहुत बढ़िया, पहली पुस्तक गणित की है तो दूसरी पुस्तक भी, दूसरी पुस्तक भी थैले ए से गणित निकालने की प्रायिकता क्या होगी? यस, अगर पहली पुस्तक गणित की है तो दूसरी पुस्तक भी गणित की निकलने की, ये थैला ए काट दीजिए यहाँ से, तो दूसरा पुस्तक भी गणित ए, गणित की निकलने की क्या प्रायिकता होगी? यदि पहली पुस्तक भी गणित की है तो दूसरी पुस्तक भी गणित की क्या प्रायिकता होगी? एक बार देख लीजिए फिर से क्वेश्चन कैसे दिया गया है। कह रहा है कि तीन थैले ए बी सी दिए गए हैं, प्रत्येक में दो दो पुस्तकें हैं। थैले ए में गणित की दो पुस्तकें हैं, थैले बी में रसायन की दोनों पुस्तकें हैं और थैले सी में गणित और एक रसायन की पुस्तक है। एक विद्यार्थी यदृच्छाया एक थैला चुनता है और उसमें से एक पुस्तक निकालता है। यदि एक पुस्तक गणित की है तो दूसरी पुस्तक भी गणित की निकलने की प्रायिकता क्या होगी? तो दूसरी पुस्तक भी गणित की निकले जबकि पहली पुस्तक गणित की हो चुकी है। तो पहली पुस्तक गणित के होने के बाद, पहली पुस्तक गणित के होने के बाद दूसरी पुस्तक भी गणित की निकलना, पहली पुस्तक गणित की होने के बाद दूसरी पुस्तक भी गणित की निकलना, इसका मतलब थैला ए खींचा जाना। तो थैले ए के खींचे जाने की प्रायिकता कैसी बनेगी, आइए देख लेते हैं। इसका मैं कोड कर देता हूं इस क्वेश्चन को, है ना। चलिए, उससे बहुत इजी हो जाएगा ये। देखो कैसे कोड करेंगे। सबसे पहले क्या है, अगर पहली पुस्तक गणित की निकली है, मैथ, पी मैथ, तो बेटा क्या आएगा, नीचे आएगा प्रोबेबिलिटी ऑफ मैथ, और ऊपर क्या है, थैला ए, तो ऊपर क्या आएगा, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए और मल्टीप्लाई बाई प्रोबेबिलिटी मैथ के ऊपर ए। उल्टा बोल गया, ए के ऊपर मैथ, <clears throat> प्रोबेबिलिटी ए और मैथ के ऊपर ए, बिल्कुल सही है।
ए के ऊपर मैथ। देखते हो कितना कंफ्यूजन होता है। ए के ऊपर मैथ। चलो, अब क्या लिखेंगे देखो, प्रोबेबिलिटी ऑफ़ मैथ। तो मैथ निकालने के सारे point, okay. Probability of math, पहली बुक मैथ निकालने के सारे पॉइंट। तो नंबर वन, थैले ए का चुनाव किया और थैले ए में मैथ निकलने की probability M by A plus थैले बी का चुनाव किया और थैले बी में मैथ निकलने की probability M by B plus थैले सी का चुनाव किया और थैले सी में मैथ निकालने की प्रोबेबिलिटी एम बाई सी और ऊपर भैया कौन है? थैला ए है into A M by A. चलो बच्चों, तो मैं वैल्यू रख देता हूँ आपके साथ में, आंसर भी निकलवा देता हूँ। इक्वल टू पी ए, भाई कितना है? वन बाई थ्री इंटू थैले ए में मैथ, थैले ए में मैथ निकलने की प्रोबेबिलिटी। देखो थैले ए में मैथ निकलने की प्रोबेबिलिटी, तो थैले ए में मैथ की कितनी पुस्तकें हैं? दो पुस्तकें हैं, है ना। तो थैले ए में मैथ की जब दो पुस्तकें हैं तो थैले ए में मैथ की दो पुस्तकें में निकलने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी? वन बाई टू, ठीक, क्योंकि टू सी वन थैले ए में मैथ की दो पुस्तकें हैं। हेलो, तो यहाँ पे देखिए तो कैसे लगेगा formula? Two C one upon two C one. Favourable cases भी कितने निकालने हैं? टू में से एक केस, तो two C one out of two C one, तो टू बाई टू हो जाएगा। इसको सुधार लो थोड़ा सा भाई, एक केस मैथ ही नहीं, यहाँ पे देखो दोनों पुस्तकें गणित की है ना, तो two C one upon two C one. अगला देखो यहाँ वन बाई थ्री, इधर पे two C one upon two C one plus one by three, B में दोनों रसायन की पुस्तकें हैं, लो खेल खत्म, zero C one out of two C one, खेल खत्म हो गया, ज़ीरो हो गया। प्लस अगले में one by three, total book कितनी है? दो, और केमिस्ट्री की बुक है एक पड़ी हुई है, मतलब मैथ की केवल एक ही बुक है, है ना। तो मैथ की चॉइस कितनी है? वन सी वन, क्योंकि एक गणित की है और एक रसायन की है। तो देख लो इसका सोल्यूशन जो हम लोग बना के लाए हैं यहाँ पे, सोल्यूशन कैसे होगा देखिए। हाँ देखिए ये हो गया, पहला हो गया थैला नंबर ए, थैला नंबर ए, इधर वन बाई थ्री और मल्टीप्लाई बाई कितना हो गया? वन हो गया। One by three multiply by one, two by two कितना हो गया? वन हो गया। फिर इसके बाद पी ई बाई टू कितना है? One by three multiply by कोई बुक नहीं तो जीरो, और फिर वन बाई थ्री और मल्टीप्लाई बाई कितनी बुक है? दो में से एक बुक है, तो प्रोबेबिलिटी कितनी जनरेट हुई? वन बाई टू। इस तरीके से सॉल्व कर लीजिए तो आपके पास आंसर कितना आ रहा है इसका? टू बाई थ्री आ रहा है। बताओ बन जाएगा सबसे कि नहीं बनेगा?
हाँ तो इसको आराम से करो बच्चों, समय दे करके करो, पहली पहली बार है, बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन बनता है इसका, मतलब लगाने में थोड़ा सा मेहनत तो लगेगी इसको, है ना, तो इसको समय देना पड़ेगा आपको और समय दीजिए। चलिए, तो ये <clears throat> प्रोबेबिलिटी का पूरा पोर्शन यहाँ पे आपका फिनिश होता है। अब इसके बाद एक चीज और बनती बनती है, बट I think वो आपके सिलेबस में नहीं है, जिसको बोलते हैं बर्नौली ट्रायल। बर्नौली ट्रायल,
सर आवाज़ बहुत बफर हो रही कट के आ रही है।
एक मिनट, हाँ, तो जो चीज आपके सिलेबस में है वो क्या है, बर्नौली ट्रायल सिलेबस में नहीं है शायद, तो एक बार देख लो कि क्या बर्नौली ट्रायल आपके सिलेबस में है कि नहीं है, क्योंकि परीक्षा बोर्ड में कुछ क्वेश्चन बर्नौली ट्रायल के दिए गए हैं। ये देखिए, ये जैसे ये क्वेश्चन जो है ये बर्नौली ट्रायल का दिया गया है, तो इसका सीधा एक फॉर्मूला होता है, वो फॉर्मूला आप याद कर लीजिए। वो फॉर्मूला होता है <clears throat> x इक्वल टू आर पर probability of x equal to N C R P की पावर n माइनस आर और क्यू की पावर आर। अगर बर्नौली ट्रायल आपके सिलेबस में है तो ये क्वेश्चन से आपका सारा का सारा बर्नौली ट्रायल कंप्लीट हो जाएगा। ये फॉर्मूला आपको याद रखना पड़ेगा। एलेवेंथ क्लास टाइप फार्मूला लग रहा है ये, जैसे ग्यारहवीं क्लास में आपने बाइनोमियल थ्योरम का फॉर्मूला पढ़ा था, वैसे ही लगभग लगभग ये फॉर्मूला है। तो एन क्या है यहाँ पे? एन है प्रयोगों की संख्या, प्रयोगों की संख्या। आर क्या है? सफलता के बिंदु, सफलता की संख्या। पी क्या है? सफलता की प्रायिकता। क्यू क्या है? असफलता की प्रायिकता। एक क्वेश्चन कराता हूं आपको सब समझ में आ जाएगा। ओके, पी क्यू क्या है? असफलता की प्रायिकता। और आपको पता है कि सफलता और असफलता का योग कितना होता है? वन। तो सबसे पहले भैया इसको नोट कर लो, फिर आगे बढ़ते। पहले इसको नोट करो एक मिनट देके।
सर हट गया।
यहां हट गया है? क्या बोल रहे हो श्री, हट गया है सिलेबस में?
यस सर।
ठीक है, तो
बर्नौली परीक्षण और द्विपद बंटन।
क्या क्या बोल रहे हो एक बार फिर से बोलो।
बर्नौली परीक्षण और बंटन हट गया।
अच्छा बर्नौली परीक्षण और द्विपद बंटन हट गया है, ठीक है ना? तो चलो फिर अगर हट गया है तो इसको फिर करने का कोई मीनिंग नहीं है है ना?
यस।
कॉम्पिटेटिव वाली क्लास लेंगे तो इसको अलग से बता देंगे भले। तो अभी इसको करने का कोई मीनिंग नहीं बैठता है। बस फॉर्मूला इसका नोट कर लो, जब मैं आगे कभी पढ़ाऊँगा। तो याद रखना इसमें जो आपकी बुक में परीक्षा बोध में आपको द्विपद बंटन के क्वेश्चन दिए जैसे ये देखो, ये दिखा है प्रायिकता बंटन। तो प्रायिकता बंटन वाला क्वेश्चन मत करना। अब आप कहोगे, सर, हम कैसे पहचानेंगे कि प्रायिकता बंटन वाला क्वेश्चन है? तो बेटा, एक ही काम को जब एक सिक्के को पाँच बार, छह बार, दस बार उछलवाएगा, ताश को पचास बार फेंकवाएगा तो इसका मतलब समझ जाना इतने बार तो भैया हो नहीं सकता है। तो इतने बार अगर कहीं पर हो तो इसका मतलब समझ जाना वो द्विपद बंटन का क्वेश्चन है। जैसे ये देखो, ये वाला क्वेश्चन ये तो नहीं है द्विपद बंटन का। हाँ बस मेरे ख्याल से यही था क्या? हाँ खत्म। तो वही जो क्वेश्चन अपन ने देखा वो किसका था? द्विपद बंटन का था, ठीक है?
Yes sir.
चलिए।